वीडियो शुडू करने से पहले मैं थैंक्यू बोलना चाहता हूँ राजगरिया हुन्डाई को आप देख सकतो यह है सिचुएटेड बाराशाथ कोलकाता में अगर आपको कोई भी हुन्डा का गारी चेक आउट करना है आप यह शोरूम पर आ सकते हो शोरूम का सारा डीटेल्स मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहेगा आज मेरे चैनल पर थंडिल देखके त्ब आपको पता चल गया होगा तो आज मेरे सामनें अब देख सकतो यहंद पर है फुन्डाई क्रेटा अभि ये जो वेरियंट आपका बेस और पर पasında रियंट है आपका बेस एड र शॉक्racy सेयर पर शेंट करेंग अभी में एक्स वेरियंट है इसका आराउं 12.18 लाक्स है तक्रीबान आपका 1.20.000 का डिफरेंस है तक्रीबान आपका 1.40.000-1.50.000 का डिफरेंस में आ जाएगा आज मैंने चैनल पर मैं आपको फुल डिटेल में दिखा दूँगा यह दोनों गारी में आपको क्या मिल जाता है मतलब जो प्राइस आप पे कर रहे हो नॉर्मली गाईस यह जो एक्स वेरियंट है यह बहुत ही एक अच्छा बैलेंस है बिट्विन फीचर्स और आपका आपको पता दूँगा वीडियो चुडू करने से पहले काईस सब्सक्राइब बटन जरूद दबा दीजिए एपसलूटी फ्री है और बेल आइकन भी ओन कर दीजिए और वेट नहीं करते हैं एंड वीडियो शुडू करते हैं और बात करूं दोनों में ज्यादा कुछ भी आपको पार्किंग लाइट के साथ जलता है और इंडिकेटर आपको हैलोजन फिनिश में मिलता है और आप अफ्टर मार्केट में इसको अपड्रेट कर सकते हो और इसमें आप पार्किंग सेंसर यह सब एक्सपेक मत कीजिए नहीं मिलेगा और इसका जो सामने का अब एकदम सेम ही है यह यह तो अपर आपको मिलेगा दोनों में आपको यहां पर इंडिकेटर फेंडर पर मिल जाता है जैसे कर दोड़ा से नहीं में इसका मिलका इसका है अभी जो थोड़ा से difference है वो है इसका mirror पे, यह जो base variant है आप देख सकतों, इसमें भी आपको manually foldable और unfoldable mirror मिलता है, यहापर भी आपको same treatment मिलता है, बद जो difference है वो है under, जो base variant में जो है, उसमें जो आपका mirror है, वो आपको यहाँ से हाथ से control करना परेगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हो, यह जो upper base है, मतलब EX variant है, इसमें आपको electronic adjustment मिल जाता है, जैसे कि आप लोग वहाँ पर देख सकते हो, वहाँ पर आपको electronic adjustment दिया गया है, यह है कुछ difference mirror पे, दोनों में आपको यहाँ पर body color door handles मिलता है, center locking आपको दोनों में ही मिल जाता है, दोनों का B pillar भी आपको mat back पे मिलता है, भाई, base और upper base है, swap, यहाँ पर sunroof expect मत कीज़ें, sunroof के लिए आपको S option variant पर जाना परेगा, पीछे का भी tire का profile same है भाई, 205, 65, R16, और पीछे भी आपको दोनों variant पर display दिया गया है, with ABS and EBD, अभी अगर rear profile के बारे में बात करूँ है, तो rear profile दोनों का ही एकदम same है, यहाँ पर आपको connecting tail abs मिल जाता है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर कोई LER treatment आपको नहीं मिल गा, यहाँ पर आपको halogen indicator मिलता है, base variant पर, and upper base में भी आपको halogen indicator दिया गया है, क्रेटा का badging है, यहाँ पर भी आपको क्रेटा का badging मिल जाएगा, पीछे आपको दोनों में कोई rear wiper, deflogger, washer आपको नहीं मिल गा, सिर्फ आपको एक high mount sublime मिल जाता है, दोनों में, and यहाँ पर अगर मैं boot open करू, then boot आप देख सकते हो, अगर मैं base का boot open करू, then यहाँ पर आप देख सकते हो, 60-40 split आपको मिल जाता है, कोई भी loading lip आपको नहीं मिलता है, so that is pretty good, यहाँ पर आपको hook मिल जाता है, यहाँ पर नहीं, यहाँ पर आपको कोई hook नहीं मिलता है, और कोई light भी आपको नहीं मिलेगा, and यहाँ पर आपको पीछे adjustable headrest दिया गया है, so यह तो था guys, base का boot, अभी जो upper base है, मतलब EX variant उसका भी boot एक बाद check out कर लेता है, so इसका मैं boot अगर open करूँ, यहाँ पर भी आपको same सब कुछ मिलता है, आपको 60-40 मिल जाता है, यहाँ पर आपको adjustable headrest के साथ, मतलब seats मिल जाता है, यहाँ पर भी आपको hook मिलता है, जैसका आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर भी आपको कोई light यह सब नहीं मिलेगा, और कोई parcel shelf भी आपको दोनों variant पे नहीं मिलेगा, यहाँ पर bags रखा हुआ है, यहाँ पर देखके एक idea बना सकते हो कि आपको boot space कितना मिल जाता है, यह तो था दोनों का boot और rear profile और एक जो चीज है आपको दोनों में पीछे चार parking sensor मिलता है, जैसे के आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर दोनों है, वहाँ पर भी दोनों आपको मिल जाता है, यहाँ पर भी आपको सेम treatment मिल जाता है, बेस विरियन में भी आपको 4 power windows मिल जाता है, so that is pretty good, speaker का placement है यहाँ पर, seats के बारे बात करूँ, यहाँ पर आपको dual adjustable headrest मिल जाता है, fabric seats है guys, dual finish में, and बीच में आपको कोई, बीच में आमरेस भी आपको मिल जाता है, so that is very good, बेस विरियन पे आपको आमरेस मिलता है, and इसका बी EX का rear seat check out कर लेते है, so यहाँ पर भी आपको dual finish मिल जाता है, power windows switch के साथ, bottle holder है, यहाँ पर भी आपको dual adjustable headrest मिल जाता है, with an armrest in the middle, यहाँ पर भी आपको मिल जाता है, with a halogen reading lamp in the middle, so guys, दोनों में आपको कौन सा बेटर लगा, आप मुझे ज़रू बताइए, दोनों में तो भाई, कोई भी डिफरेंस नहीं है, अगर मैं, मतलब रियर सीट और यहाँ पर आप देख सकतो, यहाँ पर जो है, आपको मिलता नहीं है, वो है, कोई adjustability आपको नहीं मिलागा, जैसे के मैं आपको बोला था, यहाँ आपको हाथ से, मतलब operate करना पड़ेगा, चारू पाव विंडो का स्वीच है, विंडो लॉक का स्वीच आपको यहाँ पर मिलेगा, यहाँ पर speaker का placement है, water loader आपको दिया ग यहाँ पर आपको push button start तो नहीं मिलेगा, normal start-up को मिलता है, यहाँ पर AC आपको देखेंगे, AC आपको यहाँ पर normal wave मिलता है, manual AC मिलेगा, hazard light का switch है, जो difference है, वो है कि base variant पर आपको कोई infotainment system नहीं मिलेगा, वो आप aftermarket में upgrade कर सकते हो, आपका जैसा मन है, यहाँ पर आपको को folders है, armrest आपको मिलता है, यहाँ आपको कोई button नहीं मिलता है, क्योंकि यहाँ पर कोई infotainment system है नहीं, यहाँ पर आपको सिर्फ button मिल जाता है, यह जो screen है, उसको control करने के लिए, screen के बारे में अगर बात करूं, आप देख सकते हो, यहाँ पर base variant से भी आपको यहाँ यहाँ instrument customer मिल जाता है, तो काफी अच्छा है, यहाँ से change कर सकते हो, so that is there, उपर अगर हम लोग देखेंगे, आपको यहाँ पर एक manual living air vm मिलता है, यहाँ पर visor में आपको मिलेगा एक mirror, बट कोई light नहीं है, यहाँ पर आपको मिलेगा एक ticket holder, कोई mirror यह लाइट आपको नहीं मिले जाता है, यहाँ पर एडिशन है, वो है कि यहाँ पर आपको mirror के लिए adjustability मिल जाता है, जो कि आप देख सकते हो, यहाँ पर मैं आप अगर adjust करूं, आप देख सकते हो रहा है, यहाँ पर चारो power window का switches मिल जाता है, बट कोई भी one touch down, one touch up आपको नहीं मिलेगा, वाट रोल्ड बहुत गर्मी है, और इसी भी on कर लेता है, इसकी interior के बारे में बात करूं, यहाँ पर जब notice करेंगे, वो है कि यहाँ पर जो touch screen है, यहाँ पर यह एडिशन हुआ है, यहाँ पर यहाँ पर 8 इंच का touchscreen system मिल जाता है, यहाँ पर आपको wireless android apple carplay मिलेगा, जिसकी आप लोग को 8 इंच का स्क्रीन में, मिल जाता है, जो 10 इंच का आता है, उसमें आपको wired मिल जाता है, यहाँ पर overall interior एकदम हुब हुआ हूँ सेम है, कोई भी difference आपको नहीं मिलेगा, glove box अगर हम लोग दिखेंगे, glove box में भी आपको cooling function यह सब नहीं मिलता है, but provision है, आप देख सकतो, आप आपको auto AC मिल जाता है, जो आपका S optional variant है, उससे आपको dual zone AC है, वो आपको मिलना शुरू हो जाएगा, hazard light का switch है, नीचे आप देख सकतो, जो addition है, वो है USB type A का port आपको मिल जाता है, जो की base variant पे नहीं था, इसमें भी आपको gear box मतलब manual gear box आपको मिल जाता है, dual cup holders है, manual handbrake है, यहाँ पर आपको buttons मिल जाता है, for the infotainment system, यहाँ पर आपको मिल जाता है buttons to control the MID over here, obviously भाई, base variant और upper base में आपको cruise control नहीं मिलेगा, overall 6 airbags तो भाई, base variant से है, सामने तोनों तरफ आपको airbags मिल जाएगा, side airbags है, यहाँ पर curtain airbags भी आप देख सकतो, symbol दिया हुआ है, so base variants आपको 6 airbags provide किया है, instrument cluster भाई, आपको एकदम सेम मिलता है, साब देख सकतो, instrument cluster में कोई भी difference नहीं है, so यहाँ से आप change कर सकते, इसका जो screen है, साब देख सकतो, सब कुछ एकदम हुआ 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 है, but मुझे एक चीज़ बहुत अच्छा लगा, कि base variants है, आपको यहाँ में जो कि आप LEDs में upgrade कर सकतो, यहाँ पर वाईजर में आपको mirror मिलता है, वाट कोई light नहीं है, यहाँ पर आपको ticket holder मिलता है, कोई mirror यह लाइट आपको नहीं मिलेगा, so base variant के साल अगर में compare करू, then जो खास चीज़ है, वो है यह touch screen, इसमें आपको wireless android or tablet card में मिल जाता है, and थ the upper base variant मतलब जो EX variant है, so guys, मैं अगर मेरा personal opinion दूख, अगर आप ट्रेटा खरीद रहे होना, then आप थोड़ा budget extend करवा के आप S variant ले लीजिए, क्योंकि S variant मेरे हिसाब से सबसे ज़्यादा value for money है, उसमें आपको LED headlight, headlight, top model में आता है, वो आ जाता है, अगर आपको S variant का video देखन आए, button पर आजाएगा, आप देख सकते हो, but अगर आपका budget between 12 and a half to 13 lakhs है, then तो मैं बोलूँगा, आप EX variant ले लीजिए, अगर आपका modification का उतना शौक नहीं है, क्योंकि EX variant पर बहुत कुछ, मतलब, आप aftermarket में भी थोड़ा बहुत upgradation कर सकते हो, जैसे कि headlight आप upgrade कर सकते हो, बहुत कुछ, ally आप लगवा सकते हो, so that is there, and अगर आपका भाई, भहुत ही modification का सौक है, आप गारी खुद की हिसाब से बनाना चाते हो, then तो भाई, आप base variant ही लीजिए, जो कि आपका E variant है, so guys, यह था मेरा वीडियो, आज के लिए, अगर आपको वीडियो पसंद आया, then don't आपका भाई हा एंग, ऑा यह थी तो जाब सकते हिसे लागरे, बहू कि खुद की हुदा ऊगरे का सौक हुत, 陳ěिए, आपकार आपकाशजय इतगी लीजिए, आह वीजिए, से वीजिए, आपकारि ही ocas 삶, भाई।, आपकार темпер where बहें ही लीजिए, इते हैं वीजिए, जरी